कैसे हो भाई सभी प्यारे प्यारे साथियों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल teachers adda पर। बिहार में अब देखो बैक टू बैक बुरी खबरें ही आ रही हैं। TRE 3.0 का एग्जाम होने के बाद से कोई भी ऐसी अच्छी सूचना नहीं है कि जिसे छात्रों के साथ साझा किया जा सके। लेकिन जैसी भी है बात यह है कि भाई TRE 3.0 का रिजल्ट और डिले हो रहा है। जो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा गया कि रोस्टर मिलने के 15 दिन के बाद रिजल्ट जारी किया जाएगा, तो अब इस पे जो जानकारी आ रही है पत्रकारों की मेहनत से जो चीज पता चल रही है कि रोस्टर मिलने और रिजल्ट जारी होने में कब अभी भी कम से कम एक महीना लग जाएगा। यानी अभी हम बात करें तो आज 21 सितंबर है और अगले महीने कहीं जाकर अक्टूबर में दिवाली से पहले रिजल्ट आ पाएगा। खैर देखो अच्छी दिवाली लेके आएंगे, उम्मीद यही रहेगी। तो TRE 3 का जो फाइनल रिजल्ट है वो अक्टूबर के अंतिम सप्ताह तक कहीं ना कहीं अब आएगा, क्योंकि अब 10-5 दिन में जाकर कहीं आरक्षण, आरक्षण का क्या मैटर है। देखो पहले क्या था, आरक्षण बिहार में एक निश्चित प्रतिशत तक मिलता था, बाद में उसे 75% कर दिया गया। उसे सुप्रीम कोर्ट में अब वो केस चल रहा है, हाई कोर्ट ने हटा दिया कि आप इतना नहीं दे सकते हो, तो फिर कम किया गया उस आरक्षण को। तो उस कम वाले आरक्षण के हिसाब से सीटें दी जाएंगी, तो उसी पे सारा खेल चल रहा है। अभी तक आरक्षण का जो नया फॉर्मूला है उसके हिसाब से सीटों की गणना ही नहीं हुई है। जब उस सीटों की गणना होगी, वो शिक्षा विभाग इन्हें भेजेगा, तब जाकर कहीं ये बात आगे बढ़ेगी। तो इसमें अब आप ये मानकर चलिए कि TRE 3.0 अक्टूबर लास्ट वीक और TRE 4.0, जब तक TRE 3.0 का रिजल्ट नहीं आएगा 4.0 पर कोई कार्रवाई नहीं होगी। बीपीएससी चेयरमैन कह चुके हैं कि जब तक इसे क्लियर नहीं कर लेंगे 4.0 का नोटिफिकेशन जारी नहीं कर सकते। तो 4.0 वालों को और इंतजार करना पड़ेगा। और आप सब जान ही रहे हैं कि अगर ये नवंबर तक जाता है तब तक दिसंबर का अगला सीटेट भी आ चुका होगा। मतलब आप खुद सोचिए, इस वाली भर्ती में पिछले सीटेट वाले बच्चे भी, और इतना डिले होगा तो अगले सीटेट वाले बच्चे भी शामिल होंगे, मतलब बड़ा नंबर हो जाएगा। तब तक उम्मीद है कि एक स्टेट और हो जाए, क्योंकि इतना नवंबर में एक और स्टेट होना है, दो बार साल में बोला गया है, अभी तक एक ही स्टेट हुआ है, उस स्टेट का भी रिजल्ट जारी नहीं हुआ है। तो वो भी एक समस्या है कि अब पता नहीं क्या हुआ है कि पिछले 3-4 महीने से बिहार में नजर लग गई है, बाकी सब जगह जैसे होता है यहाँ भी वैसे ही होने लगा है, वरना तो बिहार में सब चीजें ठीक चल रही थी, ठीक स्पीड से चीजें हो रही थी। बीच में धांधली तो हुई है काफी सारी, लेकिन चीजें हो तो रही थी, पूरी तरीके से सही नहीं, कुछ तो सही हो रही थी। अब वो पूरा रुक ही गया सिस्टम। तो ये खैर अक्टूबर में रिजल्ट जारी होगा। बीपीएससी की प्रेस कॉन्फ्रेंस में कल ये कहा भी गया था कि रोस्टर आने के 15 दिन बाद जारी करेंगे। तो रोस्टर में अब उम्मीद ये है कि वो अगले महीने आएगा, फिर उसके 15 दिन बाद रिजल्ट जारी होगा। तो जितने भी बच्चे TRE 3.0 4.0 के आ, किसी भी तरीके से प्रभाव में हैं, ये आप लोगों के लिए थोड़ी सी दुखद खबर है। बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए, और भी जो वैकेंसीज आ रही हैं उन पर मेहनत करते रहिए और बस एक ही लक्ष्य रखिए कि जब तक हमें एक बार वो सरकारी नौकरी वाला टैग नहीं मिल जाता, टैग ही कहूंगा मैं, उसके बाद जर्नी आपकी बिल्कुल अलग है, तब तक मेहनत करते रहिएगा। नीचे स्क्रीन पे नंबर है, आप बैचेज में जुड़ सकते हैं।